नमस्कार, Uday India के डिजिटल बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूँ सुनीता मित्तल। शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। बात सबसे पहले बात करते हैं आज कर्तव्य पथ की। देश में गुलाम मानसिकता के प्रतीक राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ कर दिया गया है। पीएम मोदी ने आज इसका उद्घाटन किया। इसके साथ ही इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का भी अनावरण किया गया है। राष्ट्रपति भवन से लेकर इंडिया गेट तक के रास्ते का नाम पहले राजपथ था। इस नाम में औपनिवेशक मानसिकता की झलक दिखाई देती थी, इसलिए इसका नाम बदलकर कर्तव्य पथ कर दिया गया है। नाम बदलने की घोषणा करते हुए प्रधानमंत्री कार्यालय ने बुधवार को एक बयान जारी किया था, जिसमें कहा था कि पूर्ववर्ती राजपथ सत्ता का प्रतीक था और उसे कर्तव्य पथ का नाम दिया जाना बदलाव का परिचायक है। नाम का यह बदलाव सार्वजनिक स्वामित्व तथा सशक्तिकरण का एक उदाहरण भी है। कर्तव्य पथ के दोनों तरफ लॉन और हरियाली के साथ ही पैदल चलने वालों के लिए लाल ग्रेनाइट पत्थरों से बना पैदल पथ इसकी भव्यता को और बढ़ा देता है। इस मार्ग पर कई नई बनी हुई नहरें, खाद्यों की राज्यों की खाद्य वस्तुओं के स्टॉल, नई सुविधाओं वाले ब्लॉक और बिक्री के भी स्टॉल बनाए गए हैं। और अब बात है दिल्ली के लोगों की। कर्तव्य पथ के उद्घाटन से पहले इंडिया गेट के सभी 10 मार्ग शाम 6 बजे से 9 बजे तक के लिए बंद रखे गए हैं। इसके लिए पहले ही ट्रैफिक एडवाइजरी जारी कर दी गई थी। रास्ते बंद होने की वजह से करीब 17 रास्तों पर ट्रैफिक का दबाव बढ़ गया था। हालाँकि दिल्ली ट्रैफिक पुलिस ने सुचारू संचालन के लिए पर्याप्त इंतजाम किए थे। ट्रैफिक रूट, रूट में बदलाव के लिए पहले से ही एडवाइजरी जारी कर दी गई थी। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस के नए दिल्ली ट्रैफिक पुलिस की नई दिल्ली जिले के डीसीपी की ओर से जारी एडवाइजरी में कहा गया था कि इंडिया गेट के सभी 10 मार्ग बंद होने से W point, Mathura road, Ashok road, Q point, Prithviraj road, Akbar SV Marg, APJ Abdul Kalam road, Rajesh Pilot Marg, Windsor place गोल चक्कर, क्लेरिस होटल गोल चक्कर, मानसिंह रोड, एमएलएनपी गोल चक्कर, जनपथ, फिरोजशाह रोड, मंडी हाउस गोल चक्कर और सिकंदरा रोड पर ट्रैफिक का दबाव बढ़ने की आशंका है। पुलिस ने सभी वाहन चालकों को पहले ही बता दिया था कि वह अपनी यात्रा पहले से ही सुनिश्चित कर लें। और अब बात है मुंबई में गृह मंत्री अमित शाह की सुरक्षा की चूक में। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दो दिनों तक मुंबई में रहे। उस दौरान उनकी सुरक्षा में चूक का मामला सामने आया है। शाह के आसपास एक संदिग्ध व्यक्ति घंटों तक मंडराता रहा, लेकिन गृह मंत्री की सुरक्षा में तैनात पुलिसकर्मियों और सुरक्षा कर्मियों को इसकी भनक नहीं लग पाई। बाद में गृह मंत्रालय के एक अधिकारी को उस व्यक्ति पर शक हुआ। अधिकारी ने उससे नाम और पहचान पूछी तो संदिग्ध व्यक्ति ने खुद को आंध्र प्रदेश के एक सांसद का पीए बताया।
इस संदिग्ध शख्स का नाम हेमंत पवार है, लेकिन जाँच अधिकारी उसके जवाब से संतुष्ट नहीं हुए, जिसके बाद उन्होंने पुलिस अधिकारियों को सूचना दी। गृह मंत्री की सुरक्षा में चूक की खबर मिलते ही पुलिस एक्शन में आ गई और तीन घंटे के अंदर पवार का पता लगाकर उसे गिरफ़्तार कर लिया गया। गृह मंत्री के आसपास मौजूद उस शख्स ने एमएचए लिखा हुआ रिबन पहन रखा था, जिसकी वजह से पुलिस को उस पर शक नहीं हुआ था। पुलिस ने जाँच करके बताया कि हेमंत पवार आंध्र प्रदेश के एक सांसद का पीए है, लेकिन वह रसूख दिखाने की कोशिश में गृह मंत्री के आसपास घूम रहा था। पवार यह दिखाने की कोशिश कर रहा था कि उसकी पहुँच बड़े नेताओं तक है। पुलिस को उसके पास से सांसद का पास मिला है, लेकिन हेमंत ने अपने हाथ में गृह मंत्रालय का बैंड पहन रखा था, जिसकी उसे इजाज़त नहीं है। इस आरोप में पवार को सजा मिल सकती है। अगली खबर हमारी बिहार से है। बिहार के कई जिलों में एनआईए का छापा पड़ा है। यह छापे पीएफआई के टेरर मॉड्यूल मामले में छानबीन के लिए डाले गए हैं। पीएफआई टेरर मामले में एनआईए की अलग अलग टीमें सारण, दरभंगा, कटिहार, अररिया, वैशाली, मुजफ्फरपुर समेत कई जिलों में एक साथ छापेमारी करने पहुँची। एनआईए ने संदिग्ध आतंकियों के ठिकानों की तलाशी ली है। पटना के फुलवारी शरीफ में आतंकी ट्रेनिंग कैंप के भंडाफोड़ में नामजद आरोपियों के ठिकानों की तलाशी ली गई है। एनआईए के अधिकारियों ने परवेज आलम, सनाउल्लाह, मुस्तीक समेत कई अन्य संदिग्ध आतंकियों के परिजनों से भी पूछताछ की है। इन सभी को बिहार में आतंकवाद और दंगा भड़काने की साजिश रचने के जुर्म में पकड़ा गया था। बिहार की राजधानी पटना में पीएम मोदी ने यात्रा की थी। उस दौरान यह सभी आतंकी राज्य में दंगा भड़काने की साजिश कर रहे थे, जिससे पीएम को बदनाम किया जा सके। अब हमारी अगली खबर जम्मू कश्मीर में आतंकियों के खात्मे से जुड़ी हुई है। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में सुरक्षा बलों ने बड़ा एक्शन लिया है। मुठभेड़ में अलकायदा के दो आतंकवादी ढेर कर दिए गए हैं। सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ में अलकायदा से संबंध अंसार गजवतुल हिंद के दो आतंकवादियों को मार गिराया है। पुलिस ने बताया कि मारे गए आतंक आतंकवादियों की पहचान फैज कुमार और ओवैस खान के रूप में हुई है। ये दोनों कई आतंकवादी हमलों में शामिल थे। जम्मू कश्मीर पुलिस के एक प्रवक्ता ने ट्वीट करके बताया कि अनंतनाग के बिजबेहरा इलाके के थजीवारा में अनंतनाग पुलिस ने अचानक हुई मुठभेड़ में दो आतंकवादियों को मार गिराया है। कश्मीर के अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक विजय कुमार ने बताया कि मारे गए आतंकी फैज कुमार और ओवैस खान तीन जुलाई को चेनी वुडा श्रीगुफवाड़ा में पुलिसकर्मियों पर हमले सहित कई आतंकी हमलों में शामिल थे।
चेनीवुडा श्री गुफवाड़ा में हमले में एक पुलिसकर्मी फिरदौस डार गंभीर रूप से घायल हो गए थे। अगली खबर हमारी महाराष्ट्र में आतंकी की कब्र से जुड़ी हुई है। महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की सरकार के दौरान याकूब मेमन की कब्र को मजार बना दिया गया, जिसे लेकर महाराष्ट्र में सियासी बवाल शुरू हो गया है, जिसमें कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर भी आरोप लग रहे हैं। उन्नीस सौ तिरानवे मुंबई बम धमाकों के दोषी याकूब मेमन की कब्र को महाविकास अघाड़ी सरकार के दौरान मजार में बदल दिया गया था। भारतीय जनता पार्टी ने इस काम के लिए राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस से माफी मांग, माफी मांगने की मांग की है। भाजपा नेता राम कदम ने ट्वीट करके कहा कि उद्धव ठाकरे उस समय मुख्यमंत्री थे। उस काल में मुंबई में पाकिस्तान के इशारों पर उन्नीस सौ तिरानवे में बम कांड करने वाले खूंखार आतंकवादी याकूब मेमन की कब्र मजार में तब्दील हो गई। यही है इनका मुंबई से प्यार, यही है इनकी देशभक्ति। राम कदम ने याकूब मेमन के कब्र की दो फोटो भी शेयर की है, जिसमें यह साफ दिखाई दे रहा है कि उस आतंकवादी की कब्र पहले कच्ची थी, लेकिन बाद पर, बाद में उस पर मार्बल और लाइट लगवाकर उसे मजार बना दिया गया। और अब अगली खबर हमारी दिल्ली से है। दिल्ली में कथित शराब घोटाले को लेकर मचे संग्राम के बीच आम आदमी पार्टी के संयोजक और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें अब और भी बढ़ सकती है। उन पर स्टैम्प ड्यूटी चोरी के आरोप लगाए गए हैं। केजरीवाल पर हरियाणा में स्टैम्प ड्यूटी चोरी के आरोप लगे हैं। इसकी शिकायत एलजी तक पहुँची है, जिसके बाद एलजी ने दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी को यह मामला भेजते हुए आगे एक्शन लेने की बात कही है। हालाँकि आम आदमी पार्टी की ओर से आरोपों को खारिज किया गया है। लोकायुक्त दफ्तर को 28 अगस्त को शिकायत मिली कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने अपने गृह राज्य हरियाणा में तीन प्लॉट को चार दशमलव पांच चार करोड़ में बेचा है। आरोप यह है कि उन्होंने कागजों पर इन प्लॉटों की कीमत कम करके बहत्तर दशमलव बहत्तर लाख रुपए दिखाई है। इस संपत्ति को उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल के माध्यम से बेचा गया। इसे सरकारी खजाने को पच्चीस दशमलव तिरानवे लाख रुपए स्टैम्प ड्यूटी के रूप में और छिहत्तर दशमलव चार लाख रुपए कैपिटल गेन्स टैक्स के नहीं मिले। साथ ही इनकम टैक्स की भी चोरी हुई। और अब बात करते हैं हम झारखंड से है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन ने अजीबोगरीब बयान दिया है। झारखंड में हाल ही में सियासी संकट फैला हुआ था, लेकिन इस दौरान बसंत सोरेन गायब थे। इस पर जब पत्रकारों ने उनसे पूछा कि जब राज्य में सियासी संकट चल रहा था तब आप दिल्ली क्यों गए, तब बसंत सोरेन ने जवाब दिया कि वे अंडर गारमेंट्स खरीदने के लिए दिल्ली गए हुए थे। बसंत सोरेन को 29 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट में पेश होना था। बयालीस साल के बसंत सोरेन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के छोटे भाई हैं और दुमका से झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक हैं। जिस खनन लीज मामले में हेमंत सोरेन फंसे हुए हैं, उसी मामले में उनके भाई से भी पूछताछ होनी थी, लेकिन वे अदालत में पेश नहीं हुए। और अब एक दुखद खबर है।
बिहार के छपरा निवासी प्रसिद्ध लोक कलाकार रामचंद्र मांझी का देहांत हो गया है। पटना के इंदिरा गांधी अस्पताल में बुधवार देर रात उन्होंने अंतिम सांस ली। रामचंद्र मांझी को पद्मश्री अवार्ड से भी नवाजा गया है। वे हार्ट ब्लॉकेज और इन्फेक्शन की समस्या से जूझ रहे थे। रामचंद्र मांझी प्रसिद्ध कलाकार भिखारी ठाकुर की नाट्य मंडली के एकमात्र जीवित सदस्य थे। वह बिहार के पारंपरिक नृत्य के लिए मशहूर थे। रामचंद्र मांझी की तबीयत अचानक बिगड़ी थी, जिसके बाद उन्हें पटना के अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। रामचंद्र मांझी ने बिहार की लोक संस्कृति को एक अलग पहचान दी थी। उन्होंने लौंडा नाच को इंटरनेशनल लेवल पर नहीं, नई पहचान दी थी। और अब खेल है, अब जो अगली खबर है हमारी खेल जगत से जुड़ी हुई है। पाकिस्तान के खिलाड़ियों ने खेल भावना को ताक पर रख दिया है। एशिया कप में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को बेहद रोमांचक मुकाबले में मात दे दी है। लेकिन इस दौरान पाकिस्तानी बल्लेबाज को जब अफगान गेंदबाज ने आउट किया तो वह बल्ला लेकर उसे मारने के लिए दौड़ पड़ा। पाकिस्तान और श्रीलंका के बीच एशियाई कप 2022 का फाइनल मुकाबला खेला जाएगा। भारत और अफगानिस्तान की टीमें फाइनल की रेस से बाहर हो चुकी हैं। गुरुवार को भारत और अफगानिस्तान के बीच सुपर फोर का अंतिम मुकाबला खेला जाएगा। अफगानिस्तान के खिलाफ मुकाबला पाकिस्तान भले ही जीत गया हो, लेकिन पाकिस्तानी खिलाड़ी की शर्मनाक हरकत ने सबका ध्यान खींचा है। Uday India के डिजिटल बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की ताज़ा अपडेट के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। जय हिंद।